हे दोस्तों, welcome to another video of portfolio review. आज है 18 मार्च 2024 और आज इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे दो साल पुराना एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स की अच्छी portfolio. portfolio में चलेंगे, बट उसके पहले सर का जो मैसेज है मेल के थ्रू वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। तो सर ने लिखा investing since 2022, okay, adding on BOD method, okay, will invest till 15 years. तो सर का टारगेट है नेक्स्ट 15 साल तक इन्वेस्ट करना और आई थिंक होल्ड भी करना। Please review about stock I have, okay, any change require in portfolio, वो तो हम देखने के बाद ही बात करेंगे। प्लीज़ रिव्यू रिगार्ड। ओके, सबसे पहले सर आपको भी दिल से बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पे मेल करने के लिए। आइए आपका portfolio मैं ओपन कर लेता हूँ, देख लेते हैं कि आपने लास्ट दो साल से कौन कौन सी सेक्टर में कौन कौन सी शेयर में कितना कितना इन्वेस्ट किया। पर शुरुआत करने से पहले जैसे कि हमेशा मैं बोलता हूँ, यहाँ पे जो भी मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ या आगे दूंगा वो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, तो कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट जरूर कीजिए, उसके बाद ही जाके कोई डिसीजन लेना, राइट। तो सर की portfolio का साइज है आज की डेट पे इन्वेस्ट करते करते चौदह लाख अड़सठ हज़ार तीन सौ सतासी रुपये, जहाँ पे सर को आज की डेट में प्रॉफिट ठीक ठाक हो रहा है, बहुत ज़्यादा तो नहीं बट फिर भी मैं बोलूँगा ठीक ठाक प्रॉफिट हो रहा है sixteen point six eight percent का। portfolio का करंट वैल्यूएशन पहुंच चुका है सत्रह लाख रुपए के ऊपर, सत्रह लाख तेरह हज़ार दो सौ चौंसठ रुपये। अमाउंट वाइज बात करें लगभग दो लाख चौवालीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर रुपये की प्रॉफिट सर को हो रहा है। तो इन्होंने अपने साढ़े चौदह लाख रुपए की portfolio में टोटल ट्वेंटी सेवन यानी सत्ताईस अलग अलग नंबर ऑफ कंपनी के शेयर ऐड किया, जो कि आगे हम इसी बारे में डिस्कशन करेंगे। आइए अब एक एक करके शेयर्स का नाम भी देख लेते हैं। तो सबसे पहला शेयर सर ने इन्वेस्ट किया एफ एल इंडिया के अंदर, मिड कैप सेगमेंट का एक बहुत अच्छी कंपनी है। अब देखिए अच्छी होने की बात तो अब देखिए वो तो अलग बात है, कंपनी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, कंपनी की बैलेंस शीट में ग्रोथ है, कंपनी की बिजनेस अच्छा है, बट प्रॉब्लम ये कि आज की डेट पे ना वही सेबी आरबीआई एक तो दबाव में है, ऊपर से और दबाव बना रहा है, जिसके चलते हमने क्या देखा कि mid cap sector small cap sector वैसे ही फंसा हुआ है, है ना। बाकी कंपनी का कोई इंटरनल इशू नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखिए, हो सकता है ये जो कंसोलिडेशन या थोड़ा बहुत कमजोरी मार्केट में देखने को मिला है और एक से डेढ़ महीना हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी है, खास करके मिड कैप स्मॉल कैप के अंदर। ये मेरा कहना नहीं है, बड़े बड़े एनालिस्ट बड़े बड़े ब्रोकरेज हाउसेस का कहना है, ठीक है। तो बस थोड़ा पेशेंस रखिए, बाकी यहाँ पे कंटिन्यू रख। ओके, नेक्स्ट शेयर सर ने इन्वेस्ट किया एपीएल अपोलो के अंदर, अच्छी कंपनी है, बड़े कंपनी है, कोई छोटे कंपनी नहीं है। और यहाँ पे इन्होंने एक्चुअली ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया, तो देखिए ये बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर है, जब से लिस्ट हुआ था तब से लेकर अभी तक बहुत अच्छा रिटर्न दिया। तो आप चाहे तो यहाँ पे ऐड कर सकते हो, बिकॉज आपके पास अभी थोड़ा बहुत डाउन में है शेयर, मतलब जो आपने एवरेज प्राइस बाई किया आज जो इसका करंट मार्केट प्राइस थोड़ा नीचे है, तो आप चाहे तो यहाँ पे वेटेज इंक्रीज कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट शेयर सर ने इन्वेस्ट किया बजाज फाइनेंस लिमिटेड, बहुत ही सही रेट है पाँच हज़ार सात सौ तैंतीस रुपये के प्राइस में, जो कि हमने देखा दो हज़ार तेईस की शुरुआत में भी हमने देखा था कि शेयर जो है लगभग साढ़े पाँच हज़ार, पाँच हज़ार सात सौ, छः सौ के आसपास, जो कि बहुत महीनों तक कंसोलिडेट कर रहा था। फिलहाल साढ़े तेरह परसेंट की प्रॉफिट, यहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छा वेटेज दिया। आप देखिए यहाँ पे BEGINNERS को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है।
सर की portfolio का साइज़ कितना है? चौदह लाख अड़सठ हज़ार। इन्होंने बजाज फाइनेंस में वेटेज दिया बट ओवर वेटेज नहीं दिया। मेरे बात को पकड़ने की कोशिश कीजिए। एक होता है अच्छा वेटेज देना, उसके बाद होता है ओवर वेटेज देना। ओवर वेटेज देना मतलब इनकी जो अगर इन्होंने साढ़े चौदह लाख रुपए की portfolio में यहाँ पे ही छः लाख, सात लाख इन्वेस्ट कर दिया तो वो हो जाता आपका ओवर वेटेज। बट इन्होंने वैसा नहीं किया, एक अच्छा वेटेज रखा। ऑलमोस्ट देखिए चौदह लाख अड़सठ हज़ार की portfolio, यानी रफली अगर हम कैलकुलेट करें तो लगभग दस परसेंट का अराउंड टोटल वेटेज है। आज के डेट में प्रॉफिट हो रहा है, बड़े कंपनी कंटिन्यू कीजिए। ओके, बात करेंगे नेक्स्ट शेयर पे। नेक्स्ट शेयर सबसे पहले इन्होंने इन्वेस्ट किया रोजारी बायोटेक के अंदर। केमिकल सेक्टर की कंपनी है, लॉकडाउन के बाद ही बाजार में लिस्ट हुआ था। कंपनी खराब नहीं है, शुरुआत में मतलब काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया था। एक्चुअली आज के डेट में केमिकल सेक्टर थोड़ा डाउन है, जिस वजह से आपकी portfolio में काफ़ी नुकसान हो रहा है। वेटेज ठीक ठाक है, यहाँ पर आप कंटिन्यू कीजिए। इमीडिएटली मैं बोलूँगा ऐड या सेल करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद इन्होंने इन्वेस्ट किया रूट मोबाइल के अंदर। सेम देखिए लॉकडाउन के बाद ही ये भी बाजार में लिस्ट हुआ था तेरह सौ बिरानवे रुपये के प्राइस में। ये शेयर भी हमने देखा था 2021 की ऑलमोस्ट अंत तक काफ़ी हद तक चल चुका था। उसके बाद ही सब कुछ हमें घोटाला देखने को मिला। घोटाला मतलब वही गिरावट वगैरह, जो भी यूक्रेन रशिया वॉर जंग वगैरह शुरू हुआ और शेयर में एकदम से गिरावट। बाकी कंटिन्यू कीजिए, कोई इशू नहीं है। वेटेज इंक्रीज मत करना। सोना कॉमस्टार यानी सोना बी डब्ल्यू बहुत बढ़िया कंपनी है। आज की डेट में बात करें बड़े बड़े जो विदेशी कंपनी है बाजार में, आ, इंडिया में आ रहा है, अपना प्लांट बना रहा है, तो ये सारे जो मदर सुमी, सोना बिल डब्ल्यू, इसको बहुत फ़ायदा मिल रहा है, है ना। तो तेईस परसेंट की प्रॉफिट, बस कंटिन्यू कीजिए। दो चार क्वान्टिटी ऐड कर लेना जब भी मौका मिले, शेयर गिरावट मिल जाए तो। टाटा एलेक्सी सर की नेक्स्ट शेयर है छः हज़ार तीन सौ उनसठ, बहुत बढ़िया चॉइस मैं बोलूँगा। शेयर अपना ऑल टाइम हाई से बहुत नीचे मिल रहा है, इवन आज की डेट पे भी वेटेज आपका एकदम बराबर है, मतलब बहुत ज़्यादा वेटेज नहीं दिया। तो आई थिंक beginners को यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है कि कहाँ पे कितना वेटेज डाले। नेक्स्ट शेयर यशु इंडस्ट्री, एक और शानदार कंपनी, बट हाँ थोड़ा मॉडरेट रिस्क की टाइप की है, थोड़ा मॉडरेट रिस्क की टाइप की है यशु इंडस्ट्री, ये भी अच्छी कंपनी है। चौदह सौ छत्तीस रुपये के प्राइस में बाई किया, लगभग तेरह चौदह परसेंट की प्रॉफिट, ठीक है। यहाँ पे कंटिन्यू कीजिए, इमीडिएटली वेटेज बढ़ाने की जरूरत नहीं है। जोमैटो बहुत बढ़िया कंपनी है, यहाँ पे आई थिंक आपको वेटेज इंक्रीज करना चाहिए, काफ़ी फ्यूचरिस्टिक कंपनी है। एक सौ पैंतीस रुपये के भाव में बाई किया, फिलहाल शेयर अपना ऑल टाइम हाई के आसपास ही चल रहा है, बहुत नीचे नहीं है। साढ़े अठारह परसेंट की टोटल प्रॉफिट, साढ़े तेरह हज़ार इन्वेस्टमेंट, ठीक है, वेटेज बढ़ाते जाइए। नेक्स्ट शेयर सर इन्वेस्ट किया बालाजी अमाइंस के अंदर, केमिकल सेक्टर की, थोड़ा मॉडरेट रिस्क की टाइप की कंपनी, बट आई थिंक यहाँ पे आपने वेटेज थोड़ा ज़्यादा दे दिया, क्योंकि ऑलरेडी जहाँ पे अपने रोजारी बायोटेक हो गया, हो सकता है कि आगे और भी बहुत सारे केमिकल्स में आपने इन्वेस्ट किया, तो उसके अकॉर्डिंग मैं बोलूँगा मॉडरेट रिस्क की टाइप की कंपनी है। कंपनी ख़राब नहीं है, इंटरनली कोई इशू नहीं है। बीच में हमने देखा था एक्चुअली ग्लोबल मार्केट में बहुत सारे इशूज़ के कारण केमिकल सेक्टर में गिरावट हुआ। बाकी यहाँ पे कंटिन्यू कीजिए, जब आप प्रॉफिट में आएंगे मैं आपको बोलूँगा यहाँ पे थोड़ा सा पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर लेना, मतलब थोड़ा सा वेटेज जो है डाउन कर लेना, ठीक है, ओके। उसके बाद इन्होंने इन्वेस्ट किया सी डी एस एल के अंदर, ये तो बहुत ही बढ़िया सेक्टर है, बिजनेस बहुत बढ़िया एक्सपैंड हो रहा है, हर घंटे हर मिनट पे दोस्तों इसका बिजनेस एक्सपैंड हो रहा है। मतलब ये सेक्टर की मैं बात कर रहा हूँ, चाहे सी डी एस एल की बात करें, Angel One, B S E, Motilal Oswal, I F L Securities, इस पर्टिकुलर सेक्टर में जितने भी कंपनीज हैं सारे देखिए MultiBagger ऑलरेडी साबित हो चुका है, है ना। इसके पीछे रीज़न भी है, क्योंकि जैसे जैसे बिजनेस एक्सपैंड होगा, सॉरी मार्केट एक्सपैंड होगा, इंडिविजुअल हर एक कंपनी का ही दोस्तों बिजनेस एक्सपैंड होगा, चाहे वो छोटे कंपनी हो या बड़े कंपनी हो। छोटे कंपनी बड़े होगा, बड़े और बड़ा होगा, है ना। कंटिन्यू करें, कोई इशू नहीं है। Next year clean science and technology, again देखिए केमिकल सेक्टर। अच्छा अभी मालूम पड़ा कि आपने 2022 से तो इन्वेस्ट करना शुरू किया, बट केमिकल सेक्टर में काफ़ी अच्छा वेटेज हो चुका है आपका। जैसे कि रोजारी बायोटेक शुरुआत में कोई था नहीं, नहीं यहाँ पे नहीं था। सेकंड पेज में याशु इंडस्ट्री, रोजारी बायोटेक, बालाजी एमाइंस, और यहाँ पे फिलहाल हमें दिख रहा है clean science technology. Chemical sector में अच्छा खासा आपने वेटेज डाला, तो एक बहुत बड़ा रीज़न आपकी portfolio उतना ज़्यादा बढ़ नहीं पाया, ठीक है। तो वेटेज सेक्टर वाइज, जैसे आपने इंडिविजुअल शेयर वाइज ठीक ठाक इन्वेस्ट किया, सेक्टर वाइज भी थोड़ा आपको इन्वेस्ट करना चाहिए था ठीक ठाक, ठीक है। तो ये फ्यूचर में मैं बोलूँगा जब प्रॉफिट पे आएंगे पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर लेना। डिक्सॉन टेक्नोलॉजी बहुत सही है, बहुत सही वेटेज है, बहुत अच्छी कंपनी है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट वगैरह, phone, tablet, TV, mobile phone सब कुछ मैन्युफैक्चर करता है। आज के डेट में तो मतलब भर पड़ा है इसके साथ पार्टनरशिप करने के लिए बड़े बड़े कंपनी। कंटिन्यू करे, कोई इशू नहीं है, सौ परसेंट को प्रॉफिट हो चुका है। डीमार्ट की एक्चुअली देखिए इशू हो रहा है कंपनी के बिजनेस, कंपनी अपने पुराने वही घिसे पिटे बिजनेस मॉडल को ही कंटिन्यू कर रहा है, जिसके चलते हमने देखा कि बेचारा डीमार्ट मार खा रहा है और इसको मात दे रहा है कौन, रिलायंस रिटेल। आप देख लीजिए कितना फास्ट पेस में बिजनेस को एक्सपैंड कर रहा है, लगातार एक दो एक दो करके छोटे मोटे कंपनी के साथ एक्वायर कर रहा है। हर एक जगह पे, गली मोहल्ले पे आप देख लीजिए आपको रिलायंस की स्टोर मिल जाएगा, है ना, रिलायंस रिटेल के। तो वही बात है, डीमार्ट अपने पुराने वही जो बिजनेस मॉडल था उसको ही कंटिन्यू रख रहा है। तो I think DMart का भी बिजनेस मॉडल चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप देखिए इस पर्टिकुलर सेक्टर में जो दूसरे कंपनी है ना काफ़ी बढ़ चुका है, जो अच्छी कंपनी है, डीमार्ट भी अच्छी कंपनी है, बट ये बढ़ नहीं पा रहा है बिकॉज इसका जो बिजनेस मॉडल की वजह से। बाकी इमीडिएटली मैं बोलूँगा सेल करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा पेशेंस रखिए। नेक्स्ट ईयर एफ सी एल में इन्वेस्ट किया, अगेन देखिए वही जो कि तीन सौ चौवालीस रुपये का, ठीक है, यहाँ पे कंटिन्यू करें, ज़्यादा वेटेज नहीं दी, इमीडिएटली बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। KPI green moderate risky but अच्छी कंपनी है, मॉडरेट रिस्की अच्छी कंपनी है, एक हज़ार बिरानवे रुपये के प्रभाव में बाई किया, तैंतीस परसेंट की प्रॉफिट, कंटिन्यू करें। के पी I T ये तो बहुत बढ़िया कंपनी है, अक्सर मैं इसको रिकमेंड करता ही हूँ, बहुत ही कंसिस्टेंट रिटर्न देने वाला शेयर, बस आग बंद करके कंटिन्यू करें, company top notch company. एमटार टेक्नोलॉजी एक्चुअली देखिए अभी मार्केट में गिरावट, अच्छी कंपनी है एक्चुअली, इंजीनियरिंग सेक्टर की कंपनी, पर थोड़ा यहाँ पे पेशेंस रखिए, कंपनी आज नहीं तो कल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। नौकरी की बात करें चलो ठीक है, तीन हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये के प्राइस में बाई किया, चौंतीस परसेंट की प्रॉफिट, वेटेज ठीक ठाक है, इमीडिएटली वेटेज इंक्रीज करने की जरूरत नहीं है। पी आई इंडस्ट्री एक और केमिकल सेक्टर, अलग अलग सेगमेंट वाइज हो सकता है कि कोई एग्रो केमिकल, कोई स्पेशलिटी केमिकल, कोई commodity chemical, but still chemical sector अभी थोड़ा बहुत डाउन है, ठीक है, एक दो को छोड़ के, एक दो एक्सेप्शन है। तो यहाँ पे सर ने तीन हज़ार एक सौ तीस रुपये में बाई किया, ठीक है, प्राइस आपका ठीक ठाक है, वो बात नहीं है, बट बात यह है कि आपने केमिकल्स में बहुत इन्वेस्ट कर दिया एक्चुअली। पीपीएल में इन्वेस्ट किया ज़्यादा नहीं, ठीक है, यहाँ पे कंटिन्यू करें। Okay, last and final page में आइए देख लेते हैं फाइन ऑर्गेनिक, वही देखिए फिर से केमिकल, फिर से केमिकल, और वेटेज देखिए कितना, एक लाख उन्नीस हज़ार। तो ये एक बहुत बड़ा वजह एक्चुअली आपकी portfolio बहुत ज़्यादा बढ़ नहीं पाया एक्चुअली। लास्ट आपने बाईस में इन्वेस्ट किया, मतलब दो साल हो चुका है। दो साल में आपने तो मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर मैं अभी तक तो शेयर उतना खास देखा नहीं इंफ्रास्ट्रक्चर के, जबकि मैं कितने बार चीख चीख के सबको बोल रहा था portfolio Review में भाई साहब इंफ्रास्ट्रक्चर उठाइए, इंफ्रास्ट्रक्चर उठाइए, बिकॉज गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ है उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर क्लियरली नज़र आ रहा है, क्लियरली नज़र आ रहा है। पंद्रह परसेंट की लॉस लॉस यहाँ पे आपका, तो अभी मैं बोलूँगा सेल करने की ज़रूरत नहीं, बट जब आप प्रॉफिट में आ जाएंगे ना या केमिकल्स में रिकवरी होगा तो कोशिश करें यहाँ पे एक दो को हटा हटाने की, ठीक है, और बस दो ही दो को रखिए, दो को रखिए, वो आप चूज़ कीजिए, ठीक है, बाकी सब हटाइए। Next year green panel industry अच्छी कंपनी है, बट छोटे के लेवल की थोड़ा बहुत मॉडरेट की टाइप की कंपनी, इमीडिएटली सेल करने की जरूरत नहीं, फंडामेंटल ठीक ठाक है। हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें, कंपनी छोटे लेवल की आईटी कंपनी, ठीक ठाक कंपनी है, फिलहाल थोड़ा बहुत यूएस मार्केट की वजह से या दबाव में, आगे तो एफएमसी मीटिंग भी है तो थोड़ा बहुत शेयर नीचे या डाउन चल रहा है, बाकी कोई इशू नहीं, कंटिन्यू करें। एच एल ई ग्लास कोट, ये शेयर एक्चुअली चला था ना लॉकडाउन के बाद से 2020 से लेके 22 की मुझे जितना याद आ रहा है अक्टूबर तक चला था, ठीक है। उसके बाद ही एक्चुअली इसमें गिरावट हुआ, और गिरावट हुआ मतलब क्या, कितना गिरावट, ऑलमोस्ट सिक्सटी परसेंट की क्रैश, बाप रे बाप। और उसके बाद देखिए अब लगातार तो इशू चल रही है, है ना, तो मैं बोलूँगा कंपनी देखिए जिस वजह से बिजनेस भी थोड़ा बहुत डाउन हो रहा है, शेयर में गिरावट हुआ, तो ठीक है आपने ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं किया वो तो चलो ठीक है, बट इससे भी कम इन्वेस्ट करना चाहिए एटलीस्ट, तो कंटिन्यू करें, इमीडिएटली सेल करने की ज़रूरत नहीं है। एच एन डी फूड अच्छी कंपनी है, यहाँ पे भी कंटिन्यू करें। जियो फाइन 0.82% की नुकसान, कंटिन्यू करें, कोई इशू नहीं है। तो ये हो गया सर की portfolio. ओवरऑल portfolio की बात करें, एक्चुअली आपने केमिकल सेक्टर बेस्ड portfolio बना दिया, जिस कारण आपकी portfolio दो साल पुराने, क्योंकि अक्सर मैं लास्ट ऐसे बहुत सारे portfolio देखा हूँ ना, लास्ट छः महीने पे ना सत्तर अस्सी परसेंट के रिटर्न, इसके पहले मैं रिव्यू कर चुका हूँ ऐसे portfolio, आप देखना इस वीडियो को अगर आप मतलब इस सीरीज़ को अगर आप कंटिन्यू देखते हो तो आपको अच्छे से याद होगा कि ऐसे बहुत सारे portfolio हमने रिव्यू किया इस चैनल के ऊपर, छः महीने पे, तीन महीने पे सत्तर अस्सी परसेंट की रिटर्न दिया। उसके पीछे रीज़न वही है, ये लोग पूरा गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ है, जैसे कि इंफ्रा बेस्ड जो कंपनीज़ है, रेलवेज हो गया, डिफेंस हो गया, हो सकता है कि हाल फिलहाल में एक डेढ़ महीने पे थोड़ा डाउन है, बट फ्यूचर के लिए मैं बोलूँगा बहुत तगड़ा सेक्टर है, ठीक है। तो आपको भी सेम रिकमेंडेशन करूंगा कि अगर आपको आगे इन्वेस्ट करना है तो कोशिश करें इंफ्रा बेस्ड शेयर हो गया, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में सिर्फ आपने डिक्सन को पिक किया, और भी बहुत सारे कंपनियाँ हैं, ठीक है, वहाँ पे इन्वेस्ट करना। और ख़ास तौर से आपने तो यहाँ पे फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर को टच ही नहीं किया। फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर ऑब्वियसली बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, इसको भी आपको इन्वेस्ट करना चाहिए। बाकी सर आपको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ पे मेल करने के लिए। बाकी व्यूअर्स को कैसा लगा portfolio प्लीज़ कमेंट के थ्रू बताइए कमेंट बॉक्स में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय।